हेलो गाइज, ये हमारा Modified Flappy Bird series का Part 13 है। पिछले पार्ट में हमने क्या करा था कि जो बॉल्स हैं और हमारी जो पाइप्स हैं उनको रीसेट करा था सिंपली, ठीक है। इस वाले पार्ट में क्या करना है, जैसे ही मैं गेट रेडी से गेम ओवर स्टेट में आता हूँ तो मैं कहीं पे भी क्लिक कर रहा हूँ ना तो मैं गेट रेडी स्टेट पे आ जा रहा हूँ। बट मैं क्या चाहता हूँ कि मैं जस्ट सिर्फ इस स्टार्ट बटन पे ही क्लिक करूँ, ये जस्ट स्टार्ट बटन पे ही क्लिक करूँ तो वह तभी get ready get ready state पे आऊँ, कहीं और पे क्लिक करने पे गेट रेडी स्टेट पे ना हो। तो आज हमने यही देखना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, सबलाइम टेक्स्ट एडिटर के पास चलते हैं, ठीक है। इसमें आगे अब हम कौन सी स्टेट में है, गेम ओवर स्टेट में है ना, और एक क्लिक करने पे इवेंट हमने करना है, तो हम सबसे ऊपर चलेंगे यहाँ पे जहाँ पे हमने ऐड इवेंट लिसनर बनाया था, ठीक है। मैंने आपको कहा था कि हम इस function के अंदर एक पैरामीटर पास करते हैं, इसका नाम आप कुछ भी रख सकते हो। ये पैरामीटर क्या करता है, हमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन और प्रॉपर्टीज़ प्रोवाइड करता है रिलेटेड टू क्लिक इवेंट, ठीक है। तो इसका हमने आज ये यूज़ करना है। अब ये आ गया हमारा case state dot game over, क्योंकि हम गेम ओवर स्टेट में हमने यहाँ पे यहाँ पे अपना कोड लिखना है। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, एक वेरिएबल बनाएंगे let click x which is equal to, अब आपने क्या करना है, आपने लिखना है client C L I E N T event dot client, sorry event, ये आपने इवेंट जो आपका ये वेरिएबल है dot client C L I E N T client x, ठीक है। अब ये क्या करेगा, client x function, sorry client x खाली। अब ये क्या करेगा, ये जो आ, आपने क्लिक एक्स वेरिएबल बनाया है, जहाँ पे भी हम क्लिक करेंगे ना तो हमें एक्स एक्सिस की पोजीशन देगा, ठीक है। अब मैं आपको कंसोल करवा के दिखाता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, इस वेरिएबल को अगर हम वो करवाएं, कंसोल में प्रिंट करवाएं, इंस्पेक्ट में गए, कंसोल में गए और हम गेम ओवर स्टेट में आए। अब देखो जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे पोजीशन बता रहा है एक्स एक्सिस से, ठीक है, एक्स एक्सिस से पोजीशन बता रहा है। अब इसने कितनी बताई है, 718, मतलब ये बटन जो है, मैं थोड़ा सा आगे, जरा सा आगे, 720, ठीक है, 720 मतलब एक्स एक्सिस से इस बटन की पोजीशन कितनी है, 720। तो हम कहीं पे भी क्लिक करेंगे तो हमें एक्स एक्सिस की पोजीशन बताएगा। ये देखो 315, ठीक है। अभी हम आएंगे, अब यहाँ देख लेते हैं 1016, ठीक है। सिमिलरली क्या है, जैसे हमने एक्स एक्सिस की पोजीशन फाइंड करी है, कंट्रोल एस, सिमिलरली हम वाई एक्सिस की पोजीशन फाइंड कर लेंगे। क्लिक एक्स की जगह आपने क्या लिख देना है, क्लिक वाई, और इवेंट याद रखना इवेंट, क्योंकि ये ही क्या कहते हैं जो आपने वेरिएबल पास करा है इसके अंदर, सॉरी जो पैरामीटर पास करा है, इस पैरामीटर के थ्रू ही हम उसको इवेंट को कॉल, उसकी प्रॉपर्टी को कॉल कर रहे हैं। तो वाई, अब मैं यहाँ पे क्लिक एक्स की जगह अगर वाई करूँ तो मुझे वाई एक्सिस की पोजीशन देगा। अब देखते हैं ये जो बटन है मेरा कहाँ है वाई एक्सिस से, 372 पिक्सल्स पे है, ठीक है। वाई एक्सिस की इसकी पोजीशन का है 372 पिक्सल। तो हमें क्या मिल गया, हमें बटन की पोजीशन मिल गई। एक्स एक्सिस की एक्स एक्सिस से बटन कितना है और वाई एक्सिस से कितनी पोजीशन पे है, हमें उसकी वैल्यू मिल गई है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, ये तो हमने कर लिया। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट बनाएंगे, start B T N object, start button का है ऑब्जेक्ट बनाएंगे, sorry const start button which is equal to, अब इसमें हम वही प्रॉपर्टी देंगे, एक्स एक्सिस से उसकी वैल्यू हमने सेट करी है 720, जो हमने अभी क्या कहते हैं अभी मापी थी, ठीक है, 720 होगी। वाई एक्सिस से इसकी पोजीशन थी, I think Y axis से कितनी थी पोजीशन, एक सेकेंड, सॉरी क्या कह रहा है, फिफ्टी थ्री कॉमा, इसे एक सेकेंड कमेंट कर दो। अब जो बटन की वाई एक्सिस से पोजीशन है 373, ठीक है। सो वाई एक्सिस से इसकी पोजीशन हुई 373 और इसकी जो विड्थ है वो है 83, मैंने पहले मेजर कर ली इसकी विड्थ, कॉमा एंड इसकी जो हाइट है वो है 29, ठीक है। अब हमने ये ऑब्जेक्ट बना लिया, सिंपली हमें सब कुछ बटन से रिलेटेड मिल गया। अब देखो हमने बटन की जो पोजीशन है वो भी फाइंड आउट कर ली है कि एक्स एक्सिस से कितनी पोजीशन पे, वाई एक्सिस से कितनी पोजीशन पे है। बट अब पता है क्या है, देखो हमने बटन की पोजीशन तो फाइंड कर ली, सपोज़ करो अगर आप स्क्रॉल करते हो, ठीक है, जैसे कि अब नीचे यहाँ स्क्रॉल आ रहा है, अगर आप ये स्क्रॉल करोगे ना तो मेरी बटन की जो पोजीशन है ना वो चेंज हो जाएगी। मैं आपको करके दिखाता हूँ, बटन की पोजीशन जो है वो चेंज हो जाएगी। जैसे कि अब मैं अगर अभी मैंने क्लिक करा है तो 372 दिखा रहा है, अब मैं थोड़ा सा नीचे आ गया है, देखो ऊपर से नीचे स्क्रॉल करा है, मैं दोबारा रिफ्रेश करके वो करता हूँ, इस पर दोबारा क्लिक करता हूँ तो 359 दिखा रहा है, ठीक है। मतलब ये जब हम स्क्रॉल करेंगे तो इसके स्टार्ट बटन की पोजीशन है वो चेंज हो जाएगी। तो हमने अब ऐसा कोड लिखना है कि हम जब स्क्रॉल भी करें ना तो कोई फ़र्क ना पड़े, स्टार्ट बटन की पोजीशन वही रहे, हमने ऐसे सेट करना है। तो उसके लिए हमने क्या करना है, इसके ऊपर आपने एक वेरिएबल लेना है, कैनवस की जो हमने पोजीशन है ना वो फाइंड करनी है। तो उसके लिए मैं क्या लिखूँगा, सी वी एस मतलब कैनवस डॉट, एक function होता है get B O U N D I N G, get bounding client rect, ये कैमल केसिंग में, ठीक है। अब ये वाला function क्या करेगा, देखो कैनवस के थ्रू आपने इसे कॉल करा है तो ये कैनवस से ही रिलेटेड हमें काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ को देगा, मतलब रिटर्न करेगा। अब कैनवस से रिलेटेड हमें क्या देगा, लाइक उसकी विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है, टॉप से पोजीशन कितनी है, बॉटम से कितनी पोजीशन है, वगैरह वगैरह, ये सारी हमें वो देगा, मतलब इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। अगर मैं आपको दिखाऊं और यहाँ पे अगर मैं कंसोल डॉट लॉग करूँ सी वी एस पोजीशन को, तो आप देखना, अब मैं इंस्पेक्ट करूँ अगर, अभी नहीं, जब मैं क्लिक करूँगा देखो तो मुझे इसने क्या दी, सब कुछ पोजीशन दे दी। अब देखो इसने क्या दिया कि एक्स एक्सिस से हम ज़ीरो पे हैं, हाँ जी, वाई एक्सिस से भी ज़ीरो पे हैं, लेफ़्ट से तो ज़ीरो पे ही है ही, ठीक है। अब देखो हमने विड्थ इसकी 1520 सेट करी थी, हाँ जी, मतलब ये सब एक्यूरेट वैल्यू दे रहा है। हाइट हमने 715 ही सेट करी थी, आपको दिखा भी देता हूँ, ये देखो 1520 और 715 हमने सेट करी थी, मतलब ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन सही दे रहा है। हाइट कितनी है इसके, बॉटम से पोजीशन कितनी है 715, क्योंकि जितनी हाइट होगी उतनी बॉटम से होगी, और राइट से कितना है 1520, जहाँ पे हमारी विड्थ ख़त्म हो रही है 1520, ठीक है। सॉरी, ये हमने सब कुछ इसमें पोजीशंस जो है सब कुछ हमें गेट कर लिया। अब हमने क्या करना है, देखो आगे उसमें आपने सिंपली एक लाइन का कोड और लिखना है। इसमें क्या करना है, आपने क्लिक एक्स जो है हमने यहाँ पे क्या लिखा है, इवेंट डॉट क्लिक एक्स, मतलब एक्स एक्सिस की पोजीशन जब हमें मिल जाए तो उसमें से आपने क्या माइनस कर देना है, ध्यान से देखना, कैनवस की जो पोजीशन है डॉट लेफ्ट, ठीक है। कैनवस की हमने इसमें क्या है, कैनवस की हमारे पास सब कुछ पोजीशन आ गई, तो उसकी आपने क्या करनी है, उसकी प्रॉपर्टी क्या है, डॉट लेफ्ट, मतलब उसकी जो लेफ्ट साइड का पोर्शन है। अब जैसे मैं अगर इंस्पेक्ट करूँ कंसोल पे, एक सेकेंड, कंसोल पे आऊँ, देखो ये स्टार्ट बटन है, अब ये ये मेरा ज़ीरो पे है, ठीक है, एक्स एक्सिस से ज़ीरो पे है, मतलब लेफ्ट से ज़ीरो पे है। मैंने इसको स्क्रॉल करा, स्क्रॉल करा, स्क्रॉल करा, अब जितना पोजीशन मेरी लेफ़्ट में चली गई है, मतलब ज़ीरो से इधर नेगेटिव वैल्यू चली गई है, आपने उसको क्या कर देना है, माइनस कर देना है एक्स एक्स, जहाँ मैं क्लिक करूँगा उसमें से माइनस कर देना है, तो हमें एग्जैक्टली वही पोजीशन बटन की मिल जाएगी, ठीक है। तो एग्जैक्टली हमें वही पोजीशन मिल जाएगी। अब देखो नेगेटिव वैल्यू है, ज़ीरो के बाद क्या कहता है, जब हम ऐसे जाएंगे राइट टू लेफ्ट जाएंगे तो ज़ीरो के बाद क्या आएगी, नेगेटिव वैल्यूज आएंगी, लाइक माइनस वन माइनस टू। सपोज करो माइनस टू हंड्रेड गया है, मैंने एक्स पे क्लिक करा, बाय डिफ़ॉल्ट अभी वो सपोज करो टू हंड्रेड दिखा रहा है मुझे, फाइव हंड्रेड दिखा रहा है, so five hundred minus negative sign हमने लगाया, देन कैनवस की पोजीशन अगर वो माइनस दो सौ पिक्सल खिसका है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो 500 प्लस 200 कितना हो जाएगा, 700 पिक्सल। तो हमें एग्जैक्टली ये वाली पोजीशन मिल जाएगी, ठीक है। सिमिलरली अब मैंने इसको लेफ़्ट क्यों करा है, देखो लेफ़्ट से माइनस क्यों करा है, क्योंकि स्क्रॉल जो हम करते हैं वो लेफ़्ट से राइट ही करते हैं या फिर टॉप से बॉटम करते हैं, कभी राइट से लेफ़्ट तो कोई स्क्रॉल नहीं करता ना कि हमारी इधर से उधर। हम सिर्फ लेफ़्ट से राइट स्क्रॉल करते हैं, मतलब लेफ़्ट से राइट में जाएंगे या फिर हम जाएंगे टॉप से बॉटम पे। तो हमने देखो एक्स एक्सिस के लिए हमने क्या करा, उसके लिए लेफ़्ट लेफ़्ट की पोजीशन को माइनस कर दिया। अब वाई एक्सिस के लिए हम क्या करेंगे, उसकी टॉप की पोजीशन को कैनवस पोजीशन डॉट टॉप उसको माइनस कर देंगे। अब इतना हो गया हमारा। अब हमने बस कंडीशन लगानी है एक, इफ़ कंडीशन, इफ़, ठीक है। अब देखो, अब आपने क्या करना है, क्लिक एक्स, मतलब सॉरी क्लिक एक्स, अगर जो हम जो एक्स एक्सिस पे जहाँ पे क्लिक कर रहे हैं वो ग्रेटर देन है किससे, स्टार्ट बटन डॉट एक्स से। देखो अगर मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ, अगर वो ग्रेटर देन है, ये बटन की हमने एक्स एक्सिस पोजीशन फाइंड करी है, एक्स एक्सिस की पोजीशन से ग्रेटर देन है, मतलब बटन के अंदर है, हाँ जी, ये पहली कंडीशन है। देन एंड ऑपरेटर लगाया, click X is less than, मतलब शुड बी होना चाहिए start button dot X plus plus start button dot width. जैसा हमने उसमें कोलिजन डिटेक्शन में करा था, सिंपल वही है। देखो click X should be less than start button dot X plus start button dot width. Start button dot X ये पोजीशन है, प्लस विड्थ मतलब उसकी जितनी विड्थ है, इससे इस पोजीशन से वो लेस देन होना चाहिए, मतलब हम बटन के अंदर है, हाँ जी। अब एक्स एक्सिस के एक्स एक्सिस से तो हम बटन के अंदर आ गए हैं, ठीक है। अब हम वाई एक्सिस से बटन के अंदर आना है एग्जैक्टली, तो हम क्या करेंगे, एंड ऑपरेटर लगाएंगे फिर से, एंड अब क्या लिखेंगे, क्लिक वाई, जो हमारा वाई एक्सिस जहाँ पे हम क्लिक करें should be greater than start button dot Y, जो हमने प्रॉपर्टी सेट करी है, ये, ये देखो ये वाई एक्सिस की पोजीशन है बटन की, ठीक है। और जहाँ पे भी हम क्लिक करें, मतलब ये देखो click Y greater than start button dot Y, button के जितना भी वाई एक्सिस है इससे ग्रेटर होना चाहिए, मतलब इसके अंदर होना चाहिए, ठीक है, ये भी कंडीशन होगी। अब लास्ट जो कंडीशन है एंड ऑपरेटर लगा के, ठीक है, सॉरी क्लिक वाई, ठीक है, शुड बी लेस देन किससे, start button dot Y plus start button dot height.
मतलब जो हम क्लिक करें वाई एक्सिस की पोजीशन, जैसे मैं अगर ये क्या कहते हैं, ये वाली जो बटन की पोजीशन है वो क्या है, वाई एक्सिस से बटन जितना है वाई एक्सिस की पोजीशन प्लस उसकी हाइट, तो ये वाली पोजीशन से लेस होना चाहिए, मतलब इससे अंदर होना चाहिए। तो हम लेफ़्ट से भी अंदर होने चाहिए, राइट से अंदर होने चाहिए, बॉटम से भी बीच में होने चाहिए और टॉप से भी बीच में होने चाहिए, एग्जैक्टली बटन के अंदर होने चाहिए, तभी हम क्या करें गेट रेडी स्टेट पे जाने चाहिए, ठीक है। अब आपने इतना लिख दिया, ये कंडीशन पूरी लगा दी, चारों कंडीशन अगर ट्रू होंगी तो आपने क्या करना है, देन यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस लगाए, बस आपने इतना लिखना है कि अगर चारों कंडीशन हमारी ट्रू होगी तो आपने स्टेट, करंट स्टेट को क्या कर देना है, गेट रेडी स्टेट, और इन सबको रीसेट कर देना और उसके बाद ब्रेक कर देना। सिंपली हमने इतना लिखा। अब देखते हैं कि एग्जीक्यूट कर रहा है नहीं कर रहा। ये हमारी गेम है, गेट रेडी स्टेट में हम खेल रहे हैं, आउट हो गए, ठीक है। अब मैं कहीं और पे क्लिक करता हूँ, मैंने क्लिक करा, नहीं जा रहे, नहीं जा रहे, इधर क्लिक करा नहीं जा रहा, इधर भी नहीं जा रहा, इधर भी नहीं जा रहा, इधर भी नहीं जा रहा। अब मैं यहाँ पे क्लिक करके देखता हूँ, जैसे मैं क्लिक करूँगा देखो वर्क, वर्क नहीं कर रहा है, मतलब कुछ गड़बड़ है कोड में। देखते हैं क्या गड़बड़ है। कंसोल में कोई एरर आ रहा है? नहीं। सो, अब एरर देखते हैं, एरर क्या है। हम्म, सब कुछ exactly start button dot X click X should be less than start button dot X, ठीक है, एक minute, start button dot width, अच्छा सॉरी यार, यहाँ मैंने विड्थ लिख दिया, यहाँ डब्ल्यू लिखना था, इतनी बड़ी गलती, ठीक है। अब देखते हैं कि एग्जीक्यूट हो रहा है नहीं हो रहा। हाँ देख रहे हो, अब मैंने उस पर क्लिक करा तो हम गेट रेडी स्टेट पे कहीं और क्लिक कर रहा हूँ, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा। अब मैं इधर क्लिक करके देखता हूँ, आ गया, ठीक है। अब स्टार्ट के थोड़ा सा ऊपर को यहाँ पे, यहाँ पे भी आ गया। अब यहाँ पे क्लिक करके देखता हूँ, नहीं आ रहा, ठीक है। बिल्कुल मतलब स्टार्ट बटन के अंदर आप कहीं पे भी क्लिक करो, बिल्कुल कोने में भी क्लिक करोगे ना तब भी आ जाओगे। दिखाते हैं पूरा आपको। यहाँ पे भी अगर आप क्लिक करोगे ना तो आ जाओगे, मतलब गेट रेडी स्टेट में हम चले जाएंगे। देखते हैं, चले गए। और इससे ज़रा सा भी बॉर्डर जितना है ना, इसके ज़रा से भी ऊपर भी क्लिक करोगे ना तो नहीं, मतलब नहीं जाओगे फिर आप। जैसे मैंने क्लिक करा नहीं गए, ठीक है। सो गाइज आज की वीडियो में हमने इतना ही देखना था कि हम एग्जैक्टली स्टार्ट बटन की जो लोकेशन है उसको कैसे फाइंड करेंगे और फिर हम गेट रेडी स्टेट में जाएंगे। अगली वीडियो में हम देखेंगे साउंड इफेक्ट्स कैसे डालना है। So till then thank you, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।